तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली बहुत दिनों के बाद मैं वापस आ गई हूँ और आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर नंबर फोर पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है Inshaiya kya hai. देखिए, ये चैप्टर एक मजमून यानी कि निबंध है, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है एसे, और उर्दू में क्या कहते हैं, मजमून कहते हैं। तो Inshaiya kya hai, इसमें यही चीज़ बताई गई है कि आखिर Inshaiya किसे कहते हैं और Inshaiya को हम लोग कैसे पहचानेंगे, Inshaiya में क्या-क्या चीज़ें होनी ज़रूरी है, ठीक है ना। तो इम्पॉर्टेंट चैप्टर है ये, इस चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किस किस तरह से क्वेश्चन, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये मैं आप लोगों को बताते चलूँगी और बहुत जल्द हम लोग चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे एकदम यूँ मज़ेदार अंदाज में, ठीक है ना। तो वीडियो तो इम्पॉर्टेंट है क्योंकि चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इनफैक्ट इस चैप्टर के जो राइटर हैं Wazir aaga, इस चैप्टर के राइटर कौन है, मुसन्निफ़ उर्दू में कहा जाता है, लेखक को क्या कहा जाता है, मुसन्निफ़। तो इस चैप्टर के जो लेखक हैं मुसन्निफ़, वो है Wazir aaga. Wazir aaga, एक बार फिर से हमारे साथ बोलिए, Wazir aaga बोलते समय Wazir aaga बोला जाता है, लेकिन इसको क्या पढ़ा जाएगा, मतलब ये यहाँ पर जो लिखा है मुसन्निफ़ का नाम, इसको Wazir aaga पढ़ा जाएगा, ठीक है, Wazir aaga. तो इस चैप्टर के जो राइटर हैं वो है Wazir aaga. इनके बारे में थोड़ा बहुत डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है, जो कि मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ। फटाफट इसको हम लोग कंप्लीट करेंगे, उसके बाद से मैं चैप्टर स्टार्ट करूँगी। बहुत ही आसान चैप्टर है, टाइटल को देखकर आप लोग जज मत कीजिएगा कि ये चैप्टर बकवास होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत आसान चैप्टर है और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, एकदम सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ेंगे और बहुत ही जल्द चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे। तो स्टार्टिंग से लेकर अंत तक पूरा इस वीडियो को देखिएगा बिना स्किप किए, ताकि हर एक पॉइंट आप लोगों को एकदम बेहतरीन ढंग से समझ में आए और इस चैप्टर से किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछे तो आप लोग एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट लगा कर आए। So now without any delay let's go to start. और स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है। देखिए आप लोग शेयर बहुत कम कर रहे हैं और लाइक भी बहुत कम आ रहा है, फटाफट लाइक कर दे स्टार्टिंग में ही। अभी आप लोग लाइक नहीं करना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं, अभी आप लोग रुक जाइए, वीडियो को पूरा देखिए और जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाती हूँ समझ में आता है तो ही लाइक कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना है आप लोगों को फटाफट, आप लोग के जितने भी रिश्तेदार हैं, छोटे बड़े भाई बहन दोस्त यार जितने भी, चारों तरफ शेयर कर दीजिएगा। हो सके तो स्टेटस ज़रूर लगा दीजिएगा, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का नया सेशन स्टार्ट हो चुका है दो हज़ार पच्चीस के एग्जाम के लिए और धुआंधार अंदाज में आप लोग की तैयारी कराई जा रही है, वो भी नहीं तो फ्री ऑफ कॉस्ट। तो फिर स्टेटस तो ज़रूर लगना चाहिए। एक और खुशी की बात यह है कि अब जितने भी स्टूडेंट हैं अब वो उर्दू सब्जेक्ट को मजबूरी में नहीं बल्कि शौक़ से ले रहे हैं। ये जानकर, ये देखकर हमें बहुत ज़्यादा खुशी हुई और यही तो हमारा लक्ष्य था ना कि स्टूडेंट जो है उर्दू सब्जेक्ट, जो उर्दू विषय है उसको मजबूरी में ना ले बल्कि शौक़ से ले कि हाँ हम उर्दू सब्जेक्ट को ले रहे हैं और टोटल मार्क्स गेन करके रहेंगे, यानी कि हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड जितना मार्क्स होता है टोटल मार्क्स ला कर रहेंगे।
पहले ना ऐसा होता था कि स्टूडेंट मजबूरी में उर्दू सब्जेक्ट को लेते थे कि उर्दू तो लेना ही है, भले ही हमको उर्दू पढ़ने नहीं आता है, लिखने नहीं आता है, बस किसी भी तरीके से पासिंग मार्क्स आ जाए, काम चल जाना चाहिए। क्योंकि पहले साधन नहीं था पढ़ने पढ़ाने का, ठीक है ना। स्टूडेंट उर्दू एजुकेशन से वंचित कहीं कहीं रह जाते थे, जिस एरिया में, जिस गांव में रहते थे। लेकिन अब देखिए ऑनलाइन एजुकेशन और सब कुछ फ्री यहाँ पर दिया जा रहा है, ठीक है ना। और ये जानकर आप आप सभी लोगों का प्यार, आप सभी लोगों का सपोर्ट तो मतलब कि जिसका कोई हिसाब ही नहीं है, ठीक है। अभी ट्वेल्थ वालों का आप लोग जानते हैं रिज़ल्ट आया है और बहुत भर भर के कमेंट आया है आप सभी लोगों का, मतलब जितने भी ट्वेल्थ क्लास वाले पिछले बैच के जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया है उनका रिज़ल्ट आ चुका है फाइनली। और उन्होंने उर्दू में 98 मार्क्स तक, यानी कि 100 में अंठानवे मार्क्स तक ला दिए हैं। सोचने वाली बात है, बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। बस आप लोग इसी तरीके से मेहनत करते रहें और आगे बढ़ते रहें। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका कहना है कि मैम हम आपके चैनल से तो मतलब आपके वीडियोस एक महीना पहले देखना स्टार्ट किए थे और मात्र एक महीना की तैयारी से हम उर्दू में इतना मार्क्स ला दिए हैं, ठीक है। कुछ स्टूडेंट का कहना है कि हम तो हिंदी में, हिंदी सिर्फ आप ही से पढ़े थे, मैं ट्वेल्थ क्लास का हिंदी भी जैसा कि पिछले सेशन में पढ़ाई थी, तो हिंदी भी बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि पढ़े थे और उन्होंने हिंदी में 90 प्लस मार्क्स गेन किया है। और यहाँ तक कि इंग्लिश जो कि इबादत सर के माध्यम से पढ़ाया जाता है, इंग्लिश में भी बहुत ही ज़बरदस्त मार्क्स आप सभी लोगों ने लाया है। तो अब बस मैं यहाँ पर ये कहना चाहती हूँ उन स्टूडेंट को जिनका एग्ज़ाम 2025 में होने वाला है, 2025 में एग्ज़ाम देने वाले जितने भी क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं या फिर टेंथ क्लास के स्टूडेंट हैं, मैं ये कहना चाहती हूँ अब आप लोगों की जिम्मेदारी बढ़ गई है। 98 मार्क्स से आप लोगों का मार्क्स कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस बार क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट ने रिकॉर्ड तोड़ दिया है 100 में 98 लाकर। तो अब आप लोगों का मार्क्स 98 से कम नहीं होना चाहिए, 98 प्लस होना चाहिए। और इसी वजह से मैं पहले ही सेशन स्टार्ट कर दी हूँ ताकि हर वो टॉपिक जो कि आप लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मस्ट इंपॉर्टेंट है वो कवर कराते चला जाए, ताकि आप लोगों का मार्क्स जो है ना इसी तरीके से बरकरार रहे, 98 प्लस आप लोगों का मार्क्स आए, ठीक है। बस आप लोग जुड़े रहें और इसी तरीके से आप अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें, वीडियोज़ को लाइक शेयर करते रहें और हम पूरी कोशिश करेंगे कि जितना ज़्यादा हो सके फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को एजुकेशन दिया जाए। उर्दू को इतना ज़्यादा आसान बना देना है कि हर एक गली, हर एक मोहल्ले का बच्चा फ्री ऑफ कॉस्ट उर्दू पढ़ सके, ठीक है। उर्दू स्टूडेंट शौक से ले, ना कि मजबूरी में, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, समझते हैं। सबसे पहले Wazir aaga यानी कि Inshaiya kya hai, इसमें आप लोग को Inshaiya के बारे में पढ़ना है कि आखिर Inshaiya किसे कहते हैं। लेकिन इस चैप्टर को पढ़ने से पहले सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं Wazir aaga के बारे में कि Wazir aaga के बारे में आप लोगों के बुक में क्या बताया गया है। देखिए, Wazir aaga की पैदाइश 1922 ईस्वी में हुई थी पाकिस्तान के सरगोधा के Wazir कोट इलाके में, ठीक है। क्वेश्चन पूछा गया था कि Wazir aaga की पैदाइश कहाँ हुई और ऑप्शन में Wazir कोट इलाका दिया गया था, ना कि सरगोधा दिया गया था। लेकिन हाँ, आप लोगों का मान लीजिए आप लोगों का जिस दिन एग्ज़ाम हो उस दिन अगर ये क्वेश्चन पूछ दिया और ऑप्शन में Wazir कोट ना दिया, सरगोधा दिया रहेगा, तो क्या आप लोग छोड़कर चले आएंगे? नहीं, आप लोग को पूरा याद रखना पड़ेगा ना। 1922 ईस्वी में पाकिस्तान के सरगोधा के Wazir कोट इलाके में Wazir aaga की पैदाइश हुई थी। याद रखना कितना आसान है, Wazir aaga नाम ही है और इनके नाम से ही पता चल रहा है कि इनकी पैदाइश कहाँ हुई, Wazir कोट। Wazir aaga स्टार्टिंग में Wazir है और Wazir कोट में पैदा हुए थे, Wazir कोट, ठीक है। तो Wazir aaga की पैदाइश कहाँ, Wazir कोट इलाके पाकिस्तान के सरगोधा के 1922 ईस्वी में हुई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जरा। Wazir aaga जो है ना, ये नक्काद के साथ साथ शायर के साथ साथ Inshaiya निगार भी हैं। अब यहाँ पर आप लोग सोच रहे होंगे मैम हम तो शायर भी जानते हैं, किसे कहते हैं, मतलब शायर तो जानते हैं कि जो शेर व शायरी इंसान करता है उसको शायर कहा जाता है, और Inshaiya निगार जैसा कि जो Inshaiya लिखता है उसे हम लोग Inshaiya निगार कहते हैं, और Inshaiya किसे कहते हैं मैं आप लोग को आगे बताऊंगी। लेकिन ये नक्काद किसे कहते हैं, तो ज़रा यहाँ पर आप लोग समझिए नक्काद किसे कहते हैं। नक्काद के पहले आप लोग को जानना होगा कि तनकीद किसे कहा जाता है। तनकीद में कहीं लिखी होंगी यहाँ पर, जी हाँ, देखिए इस तरह तनकीद लिखा जाता है। देखिए तनकीद का मतलब होता है खरे खोटे की पहचान करना, यानी कि राइटर लेखक जो है ना कुछ भी लिखा हो, चाहे वो अफसाना लिखा हो, नज़्म लिखा हो या फिर मरसिया लिखा हो, दास्तान लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, उसमें क्या सही है क्या गलत है, मतलब खरे खोटे की पहचान करना, क्या सही है क्या गलत है ये लिख कर बता देना, उसकी खूबियों को और उसकी कमियों को दोनों को लिख कर बता देना ही क्या कहलाता है, तनकीद कहलाता है। और जो इंसान तनकीद लिखता है उसको हम लोग तनकीद निगार कहते हैं, और तनकीद निगार को ही शॉर्टकट में कहा जाता है नक्काद। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि नक्काद किसे कहते हैं। जो तनकीद लिखता है यानी कि तनकीद निगार को ही हम लोग क्या कहते हैं, नक्काद कहते हैं, ठीक है। तो Wazir aaga जो है ना नक्काद भी है, शायर भी है और Inshaiya निगार भी है। Inshaiya किसे कहते हैं आगे आप लोग को इस चैप्टर में पढ़ना ही है, तो बस आप लोग इतना ही याद रखिएगा, नक्काद है, शायर है और Inshaiya लिखते हैं यानी कि Inshaiya निगार है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज में ये पढ़ाई किए थे और गवर्नमेंट कॉलेज में आला तालीम हासिल करने के बाद मतलब कि आगे की पढ़ाई के लिए ये पंजाब यूनिवर्सिटी में उर्दू अदब में तंज़ व मज़ाह के मौजू पर पीएचडी भी कर लिए। पंजाब यूनिवर्सिटी से ये पीएचडी किए थे उर्दू अदब में तंज़ व मज़ाह के मौजू पर। सब्जेक्ट क्या था, तंज़ व मज़ाह, ठीक है। इसी मौजू से यानी कि इसी सब्जेक्ट से ये पीएचडी किए थे। हालांकि यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, लेकिन हो सकता है कि आप लोग के एग्जाम में पूछ दे, तो ये पॉइंट याद रखिएगा। और इनके एक कुलियात का नाम है, ये क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार, इनके एक कुलियात का नाम है लफ्ज़ों की छागल। कुलियात का मतलब समझिएगा आप लोग संग्रह, ठीक है। लफ्ज़ों की छागल ये इनकी कुल्लियात का नाम है। क्वेश्चन पूछा गया था कि Wazir aaga की कुल्लियात का क्या नाम है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा लफ्ज़ों की छागल, धीरे से टिक कर देना है आप लोगों को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इनकी कुछ किताबों का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, जैसे कि उर्दू अदब में तंज़ व मज़ाह, उर्दू शायरी का मजाज़, नज़्म जदीद की करवटें, तख्लीकी अमल, तख्लीकी और मजलिसी तनकीद, ये सारे किताबों के नाम हैं जो कि Wazir aaga द्वारा लिखे गए हैं। आगे बढ़ते हैं, मज़ामीन के मजमुआ का नाम यहाँ पर दिया गया है। मज़ामीन का मजमुआ मतलब क्या? मज़ामीन क्या है? मजमून। मजमून का ही तो जमा है मज़ामीन। मजमून का मतलब क्या? निबंध, यानी कि निबंध के किताब का नाम, मजमून के किताब का नाम यहाँ पर दिया गया है तनकीद और एहतसाब। दूसरा किताब का नाम है नए और नए तनाज़िर और दूसरा तीसरा का नाम है मानी और तनाज़िर। यानी कि ये तीन मजमून के किताब का नाम है, निबंध के किताब का नाम है, जो कि Wazir aaga द्वारा लिखा गया है। याद रखिएगा, तनकीद और एहतसाब, नए तनाज़िर, मानी और तनाज़िर, ये तीनों क्या है? मज़ामीन के मजमूए हैं, यानी कि मजमून के किताब हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मशहूर तवील नज़्म। देखिए, अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं फास्ट बोल रही हूँ तो आप लोग वीडियो को स्लो कर लीजिएगा। अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग वीडियो को फास्ट कर लीजिएगा। धुंधला दिखाई दे रहा है तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा। जैसा भी मतलब फीचर्स यूट्यूब ने दे रखा है, फ़ायदा उठाइए। जो मतलब जिस हिसाब से आप लोग को कम कंफर्टेबल फील हो उस तरह से आप लोग यूट्यूब का फीचर्स उठाकर उस हिसाब से आप लोग कर लीजिए। ठीक है, वीडियो को मतलब जूम भी कर सकते हैं, क्वालिटी भी बढ़ा बढ़ा सकते हैं, स्पीड भी बढ़ा घटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मशहूर तवील नज़्म, जैसा कि मैं लिखी हूँ, आधी सदी के बाद, ये Wazir aaga की सबसे मशहूर तवील नज़्म है। तवील नज़्म का मतलब क्या? नज़्म का मतलब होता है कविता और तवील का मतलब होता है बहुत ही लंबी कविता, यानी कि वैसी कविता जो कि बहुत ही लंबी हो। ठीक है, उस तरह की कविता को कहा जाता है तवील नज़्म। ठीक है, और ये सबसे मशहूर तवील नज़्म है, यानी कि Wazir aaga की मशहूर तवील नज़्म का नाम क्या है? आधी सदी के बाद। ये बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था नज़्म यानी कि कविता। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। इंशाइयों का मजमुआ भी यहाँ पर दिया गया है, यानी कि जैसा कि मैं आप लोगों को बताई कि एक Inshaiya निगार भी है, यानी कि Inshaiya भी लिखते हैं, तो इंशाइये की किताब का भी नाम यहाँ पर लिखा गया है। दो किताब का नाम है, चोरी से यारी तक और दूसरे किताब का नाम है दूसरा किनारा। ठीक है, तो ये दो Inshaiya का किताब है, पहला का नाम है चोरी से यारी तक और दूसरा का नाम है दूसरा किनारा। ठीक है, तो ये दो किताबों का नाम आप लोगों को याद रखना ज़रूरी है। तो फाइनली बस इतना ही है Wazir aaga के बारे में डिटेल्स आप लोगों के बुक में। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब चलिए समझते हैं कि Inshaiya किसे कहते हैं। Inshaiya, Inshaiya आखिर क्या है। हालांकि जब मैं आप लोगों को मिट्टी का तेल नाम का चैप्टर पढ़ा रही थी, जो कि वो भी एक मजमून था, वहाँ पर मैं आप लोगों को बताई थी कि मजमून के चार टाइप होते हैं। पहला है इल्मी मजमून, दूसरा होता है ज़रीफ़ाना मजमून, तीसरा है, तीसरा मैं क्या बताई थी, इल्मी, ज़रीफ़ाना, उसके बाद से एक मिनट रुक जाए, तनकीदी, हाँ तनकीदी मजमून, और चौथे मजमून का नाम बताई थी Inshaiya. ठीक है, यानी कि इल्मी मजमून, ज़रीफ़ाना मजमून, तनकीदी मजमून और Inshaiya, ये चार मजमून का टाइप मैं आप लोगों को उस वीडियो में बताई थी। ठीक है, आज के इस वीडियो में Inshaiya को ही समझना है, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि निबंध का ही, मजमून का ही एक किस्म है क्या, Inshaiya. यानी कि जिस तरीके से मजमून लिखा जाता है, निबंध लिखा जाता है, बिल्कुल हूबहू उसी तरीके से Inshaiya नहीं लिखा जाता है। Inshaiya जो है ना मजमून यानी कि निबंध का ही किस्म है, लेकिन आप Inshaiya को मजमून नहीं कह सकते हैं, ये बहुत बड़ी बात है, याद रखिएगा। Inshaiya जो होता है, अब यहाँ पर आप लोगों को क्या पढ़ना है, इसमें यही जानना है कि आखिर Inshaiya किसे कहते हैं। तो समझिए यहाँ पर Inshaiya आखिर है क्या। Inshaiya जो है ना मजमून यानी कि निबंध की ही किस्म है, यानी कि टाइप है, लेकिन आप Inshaiya को मजमून यानी कि निबंध नहीं कह सकते हैं। Inshaiya का जो लिखने का तरीका होता है ना वो बिल्कुल मुख्तलिफ होता है, यानी कि अलग होता है। Inshaiya का जो लिखने का तरीका होता है यही इसको दूसरे असनाफ़ अदब से मुमय्यज़ करता है, यानी कि अलग करता है। गैर रस्मी तरीक़ेकार ही Inshaiya को दूसरे असनाफ़ अदब से मुमय्यज़ करती है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या कौन सी ऐसी खूबी है जो कि Inshaiya को दूसरे असनाफ़ अदब से मुमय्यज़ करती है, यानी कि अलग करती है। तो ऑप्शन में दिया रहेगा गैर रस्मी तरीक़ेकार, धीरे से टिक कीजिएगा। गैर रस्मी तरीक़ेकार ही Inshaiya को दूसरी असनाफ़ अदब से मुमय्यज़ करती है, यानी कि अलग करती है। गैर रस्मी तरीक़ेकार का मतलब क्या, यानी कि Inshaiya को लिखने का जो तरीका होता है ना वो बिल्कुल अलग हटकर होता है, यानी कि बिल्कुल अलग एक यूनिक तरीके से लिखा जाता है Inshaiya, ठीक है। और यही Inshaiya का लिखने का जो तरीका होता है वो दूसरे सिन्फ से इसको अलग कर देता है, ठीक है ना। Inshaiya जो है ना ये एक नसरी सिन्फ है, याद रखना है, यानी कि इसको शेर व शायरी के अंदाज़ में नहीं लिखा जाता है, बल्कि आम बोलचाल की तरह लिखी जाती है। जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं उसी तरीके से लिखी जाती है, यानी कि नसर की तरह ही लिखी जाती है, नसर के अंदाज़ में। यानी कि Inshaiya क्या है, एक नसरी सिन्फ है। क्वेश्चन पूछेगा आपसे कि Inshaiya है और ऑप्शन में दिया रहेगा नसरी सिन्फ, तो धीरे से नसरी सिन्फ टिक कर दीजिएगा। Inshaiya क्या है, एक नसरी सिन्फ है, शेरी सिन्फ नहीं है, ठीक है। अब बात आती है कि Inshaiya को हम लोग पहचानेंगे कैसे कि कोई भी लिखा हुआ चीज़ Inshaiya है कि नहीं है। आखिर कुछ खसूसियत, कुछ खूबी तो होनी चाहिए जिसके ज़रिए, जिसके बिना पर हम पहचान कर सके कि कोई भी लिखा हुआ चीज़ वो Inshaiya है कि नहीं है। कैसे पहचानेंगे? तो चलिए अब हम यहाँ पर देखिए मैं लिख दी हूँ पहचानने का, आप यूँ कह सकते हैं Inshaiya की कुछ खसूसियत होती है, कुछ खूबी जिसके ज़रिए हम पहचान कर सकते हैं कि कोई भी लिखा हुआ चीज़ Inshaiya है कि नहीं है। तो देखिए मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। अब थोड़ा मैं स्लो ही बोलूँगी क्योंकि ज़्यादा फास्ट बोला भी नहीं जा रहा है, क्योंकि बीच में मेरी तबीयत भी ख़राब हो गई थी और मेडिसिन वगैरह, इंजेक्शन वगैरह भी लेना पड़ा था। तो चलिए आराम आराम से समझते हैं क्योंकि गला भी सूख रहा है हमारा। तो Inshaiya जो है सबसे पहले समझते हैं कि इसको पहचानेंगे कैसे कि कोई भी लिखा हुआ चीज़ Inshaiya है कि नहीं है। तो Inshaiya की देखिए सबसे पहली खूबी ये है, सबसे पहली खसूसियत ये है कि Inshaiya जो है ना इसमें ताज़गी होती है। यानी कि पहली खूबी क्या है, ताज़गी। यानी कि किसी भी टॉपिक के ऊपर अगर Inshaiya लिखा जा रहा है तो उस टॉपिक के बारे में कुछ नया चीज़ लिखना होता है। यानी कि जो Inshaiya लिखने वाला होता है ना, Inshaiya निगार, वो किसी भी टॉपिक के ऊपर लिख रहा है ना तो उसमें कुछ नया चीज़ देखेगा जो पढ़ने वाला इंसान है ना उसको पहले से पता ना हो। जैसे कि मान लीजिए मार्कर है, मार्कर के बारे में बहुत सारे लोग बहुत कुछ जानते होंगे, ठीक है। मान लीजिए Inshaiya निगार मार्कर के बारे में लिख रहा है तो मार्कर के बारे में कुछ ऐसा चीज़ उसको लिखना होगा जो कि पढ़ने वाला पहले से उस चीज़ के बारे में जानता ही ना हो, यानी कि कुछ नया चीज़, कुछ नया क्लू लेकर, कुछ नया सोच लाकर उसको Inshaiya में लिखना होता है। यानी कि जिस भी टॉपिक के बारे में लिखा जाता है उसके बारे में नए ख़यालात, ठीक है, उसके बारे में कुछ नए चीज़ों को लाकर, और मतलब कि कुछ नया क्रिएशन करके किसी भी टॉपिक के बारे में कुछ भी लिख रहे हैं तो नया बात बताओ जो कि पढ़ने वाला पहले से नहीं जानता हो, ये चीज़ को ध्यान में रखकर लिखा जाता है। यानी कि पढ़ने वाले को कुछ नया पता चले उस टॉपिक के बारे में, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा सबसे बड़ी खुसूसियत है Inshaiya की कि उसमें ताज़गी होना चाहिए। आप लोगों को चार पाँच दिन का बासी खाना दे दिया जाए तो आप लोगों को पसंद आएगा? नहीं आएगा। आप लोग ताज़ा खाना पसंद करेंगे। उसी तरीके से Inshaiya निगार जो है ना, जिस भी टॉपिक के बारे में लिखता है उसमें नया चीज़ देखता है कि आखिर इसमें क्या चीज़ नया हो सकता है। अगर फूल के बारे में लिख रहा है तो फूल के बारे में बहुत सारे लोग बहुत कुछ जानते होंगे, लेकिन फूल के बारे में कुछ ऐसी बातें जो कि सभी लोग नहीं जानते हो, वो नई बात जो है ना Inshaiya निगार को लिखनी होती है, जो कि पढ़ने वाला पहले से ना जानता हो, यानी कि नया बात, ताज़ा बात रखना होता है, ठीक है। तो Inshaiya में ताज़गी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। हालांकि Inshaiya निगार जो होता है उसको एक आज़ादी मिली होती है। कैसी आज़ादी? कि वो जिस टॉपिक के बारे में लिख रहा होता है उस टॉपिक को छोड़कर किसी दूसरे टॉपिक के बारे में भी बात कर सकता है। मान लीजिए Inshaiya निगार फूल के बारे में लिख रहा है तो फूल को छोड़कर वो किसी दूसरे टॉपिक के बारे में भी बात कर सकता है, कुत्ते, बिल्ली, कैमरा, लाइटिंग साइटिंग, कुछ किसी भी टॉपिक के बारे में बात कर सकता है, लेकिन फिर आखिर में लौट कर उसको अपने उन्वान पर ही आना होता है, यानी कि जिस टॉपिक के बारे में, फूल के बारे में लिख रहा था तो फूल के ऊपर ही आना होता है, यानी कि अपने टाइटल के ऊपर ही आने आना होता है। मतलब कि यहाँ पर बताना मैं ये चाहती हूँ कि Inshaiya निगार जो होता है वो उसका जो भी उन्वान है, यानी कि जो भी टाइटल है, जिस भी टॉपिक के ऊपर वो Inshaiya लिख रहा है, मान लीजिए फूल के बारे में लिख रहा है तो फूल के बारे में लिख रहा है लिखे, लेकिन फूल को छोड़कर वो किसी दूसरे चीज़ के बारे में भी बात कर सकता है, कुत्ते, बिल्ली, घर, शहर, किसी भी चीज़ के बारे में बात कर सकता है, लेकिन उन सभी चीज़ों के बारे में बात करने के बाद आखिर में उसे फूल पर ही लौटना होगा, यानी कि अपने उन्वान पर ही लौटना पड़ता है, ठीक है। यानी कि वो आसमान में उड़ सकता है, ज़मीन पर चलते चलते आसमान में उड़ सकता है, लेकिन फिर उड़ने के बाद फिर उसे ज़मीन पर ही लौटना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि अपने टाइटल उन्वान पर लिख रहा है, फूल पर लिख रहा है और फूल को छोड़कर किसी और चीज़ के बारे में बात कर सकता है, लेकिन फिर वापस को उसको अपने टॉपिक पर यानी कि फूल वाले टॉपिक पर ही आना होगा। मान लीजिए मार्कर के बारे में Inshaiya निगार लिख रहा है तो मार्कर को छोड़ करके किसी और टॉपिक के बारे में बात कर सकता है, लेकिन वापस मार्कर वाले टॉपिक पर ही आना होगा आखिर में, ठीक है। तो ऐसी आज़ादी मिली होती है Inshaiya निगार को, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। Inshaiya निगार जो होता है ना, एक और बात आप लोगों के इस चैप्टर में बताई गई है कि Inshaiya निगार जो होता है वो उस शख्स की तरह होता है जो कि दफ्तर में जाता है चुस्त सा लिबास पहनकर, और जब वह घर वापस लौटता है तो जो कोट पैंट होता है यानी कि चुस्त सा लिबास होता है उसको उतार कर एक ढीला ढाला जामा पहनकर, मतलब कि कुर्ता पजामा पहनकर और लिखने के लिए बैठ जाता है। उस शख्स की तरह Inshaiya निगार होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए Inshaiya की जो अगली खूबी है वो ये है कि तंज़ व मज़ा Inshaiya की असनाफ़ी खूबी है, यानी कि तंज़ व मज़ा Inshaiya में क्या होनी चाहिए, तंज़ व मज़ा यानी कि हंसी मजाक होता है। और जिस टॉपिक के ऊपर Inshaiya लिखा जाता है उस पर थोड़ा कमेंट किया जाता है। तंज़ यानी कि कमेंट, तंज़ व मज़ा यानी कि कमेंट भी किया जाता है और उसमें थोड़ी बहुत हंसी मजाक भी होती है। अब ये नहीं कि बहुत ज़्यादा हंसी मजाक हो तब तो वो उसको अच्छा Inshaiya नहीं माना जाएगा, ना बहुत ज़्यादा कम और ना बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा, एकदम मीडियम होना चाहिए। तो तंज़ व मज़ा जो होता है ना, यानी कि हंसी मजाक, कमेंट किया गया हो जिस टॉपिक के बारे में लिखा गया हो, तो ये सारी चीज़ें जो है ना Inshaiya की असनाफ़ी खूबी है। ठीक है, अब तीसरा जो खसूसियत है यानी कि तीसरी विशेषता Inshaiya की वो है अदम तकमील। अदम तकमील Inshaiya की इम्तियाज़ी खसूसियत है। अदम तकमील का मतलब होता है अधूरापन। अदम तकमील का मतलब क्या, अधूरापन, यानी कि Inshaiya को लास्ट में ले जाकर अधूरा छोड़ दिया जाता है ताकि जो पढ़ने वाला, Inshaiya को पढ़ने वाला है ना कारी, वो खुद अपने हिसाब से ये इमेजिन करे कि आखिर में क्या हुआ होगा। जैसे फिल्म को ले जाकर लास्ट में अधूरा नहीं छोड़ दिया जाता है। एक फिल्म आया था बाहुबली, उसको लास्ट में अधूरा छोड़ दिया गया था। लास्ट में क्वेश्चन एक तरह से बन गया था सभी ऑडियंस के माइंड में कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा। इन द सेम वे Inshaiya को भी जो है ना अधूरा छोड़ दिया जाता है ताकि जो पढ़ने वाला इंसान है यानी कि जो कारी है वो खुद सोचे कि आखिर में क्या हुआ होगा। और जो पढ़ने वाला व्यक्ति है, अलग अलग लोग अलग अलग अपना ख्यालात ज़ाहिर करेंगे, यानी कि अलग अलग जो है ना अपना अलग अलग इमेजिनेशन करेंगे। कुछ लोग सोचेंगे कि इस तरह से एंडिंग हुआ होगा, कुछ लोग अलग ही सोचेंगे कि इस तरह से एंडिंग हुआ होगा। ठीक है, मतलब कि अलग अलग लोग जो है ना अपना अलग अलग इमेजिनेशन करेंगे कि इस कहानी का ख़त्म इस तरह से हुआ होगा, यानी कि Inshaiya का ख़ात्मा इस तरह से हुआ होगा। ठीक है, तो अदम तकमील क्या है, Inshaiya की इम्तियाज़ी खसूसियत है। आगे बढ़ते हैं, आखिरी जो खसूसियत है Inshaiya की वो है क्या, देखिए फोर्थ में लिख दी हूँ, Inshaiya की मज़ीद खूबी इख्तसार है, यानी कि इख्तसार मतलब कि Inshaiya को शॉर्ट कट लिखा जाता है, ज़्यादा लंबा भी नहीं लिखा जाता है। अब इसका मतलब ये नहीं कि Inshaiya निगार जो है यानी कि Inshaiya लिखने वाला उसके पास लफ्ज़ की कमी है, वो लंबा नहीं लिख सकता है Inshaiya, बेशक लिख सकता है, अगर Inshaiya निगार चाहे तो दस बारह पेज का भी Inshaiya लिख सकता है, लेकिन Inshaiya को बहुत ही लंबा नहीं लिखा जाता है, इसमें इख्तसार होता है, यानी कि शॉर्ट कट में लिखा जाता है, ज़्यादा लंबा नहीं लिखा जाता है। तो Inshaiya की मज़ीद खूबी क्या है, इख्तसार, यानी कि इसको संक्षेप में लिखा जाता है, ज़्यादा लंबा नहीं किया जाता है Inshaiya को। ठीक है, तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Inshaiya किसे कहते हैं। अगर इतना समझ में आ गया तो समझिए कि इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे। हर एक क्वेश्चन जो कि आप लोग के एग्जाम में इस चैप्टर से पूछे जाएंगे वो हंड्रेड परसेंट आप लोग करेक्ट बना कर आएंगे, ये मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ। ठीक है, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया है तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दे अभी तक नहीं किए हैं तो, और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर देना है आप लोगों को, अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोगों के छोटे बड़े भाई बहन, जितने भी आप लोगों के रिश्तेदार हैं, चारों तरफ शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, हालांकि इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा। अगर आप लोग टेलीग्राम से जुड़े हुए हैं तो बहुत अच्छी बात है, इसका पीडीएफ डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, आप लोग के मोबाइल में अगर टेलीग्राम ऐप होगा तो ओपन करके सर्च करें Gyapan academy ऑफिशियल, आ जाएगा, मतलब Gyapan academy ऑफिशियल का लोगो दिख जाएगा, आप लोग आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। नहीं तो ढूंढने में दिक्कत हो रही है तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, आप लोग आसानी से लिंक पर भी क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, वहाँ पर आप लोगों को इसका पीडीएफ दे दिया जाएगा। हालांकि आप लोग स्क्रीनशॉट भी लेकर रख सकते हैं, मतलब कि स्क्रीनशॉट लें या फिर पीडीएफ लें, जिस भी तरीके से लें, आप लोग जिरॉक्स ज़रूर करवा लें ताकि आप लोग रिवीजन कर सकें, हाईलाइट करके, अंडरलाइन करके, ताकि चीज़ें लंबे समय तक आप लोग के माइंड में याद रहे, ठीक है। तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ और I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।